हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत यमी सा चीज़ी चिकन्तिका पिजा पिजा बनाने के लिए सबसे पहले हम इसकी टो त्यार करेंगे टो के लिए हमने यहाँ पर आदा किलो मेदा लिया है कफस में दो कफ के करीब मेदा मियूस करेंगे ओइल वन टेबर स्पून शुगर वन टी स्पून एक वन अदर सॉल्ट वन टी स्पून इस्ट हमने टो टेबर स्पून लिए है भरकर यह इंस्टेंट इस्ट रें बटर पचिस ग्राम पॉर्म वर्टर हम यूस करेंगे आदा कब और आदा कब हम यहाँ पर मिल्क यूस करेंगे लेकिन पानी और मिल्क मुट्न ही यूस करेंगे जिदी हमें धरूरत होगी तो चलने त्यार करते हैं पिर्जे की टो सबसे पिलने कोल में आदा कब नीम गरम पानी एट करेंगे और साथ इसमें एट करतेंगे शुपर शुपर को पानी में अच्छे से मिस कर लेंगे अब इसमें हम एट करतेंगे एस्ट इस्ट को भी मिस करेंगे और फाइब मिनिट्स के लिए से कबर करेंगे ताकि इस जो है वो राइज हो जाए अब इससे के सेंटर में जगा बनाएंगे और इसमें शामिल करेंगे एक सॉल्ट बटर इसमें शामिल कर देंगे स्पून की मदद से बटर को मेश कर देंगे इस्ट हमारा राइज हो गया है अब हम इसे इस्ट की मदद से मेरा बटर को मुंन लेंगे एखे थोड़ा के आप इस स्टमिल करते जाएं और डौ को अच्छे से गूरते जाएं है कि साथ ही अम स्पें डून भी शामिल करेंगे जितने ही दोधी उतना ही दोध हम इसमें शामिल गरेंगे इस तरह डो को दो से तीन मिनट के लिए कुम देंगे डो आपके ज़्यादा सब नहीं होनी चाहिए ओल की मतब से डो को सेट करेंगे बॉल को भी ओल से ग्रीज करेंगे डो को दो से तीन कंटे के लिए कवर करके रख देंगे ताकि अच्छे से राइज हो जाए कर्मियों में डो से तीन कंटे में राइज हो जाती है लिएकि सर्दियों में इसे ओवरनाइट के लिए रख जाता है पिज़ा बनाने के लिए जो चीज़ा हमें चाहिए इपको चिस्ता से है हम यहाँ पर आदा किलो मॉनेज चिकन यूज कर रहे हैं इसको में क्यूब में कट कर लिया है सिर्का वन टी स्पूम चिली सोस वन टेबर स्पूम सोय सोस वन टेबर स्पूम ओलिव्स दिर्फिन जरूरत होगी हम उतने ही यूज करेंगे जिंजर कार्लिक पेस्ट वन टेबर स्पूम चॉप्ट कार्लिक वन टेबर स्पूम भेग पेपर वन टे स्पूम करष्ट रेच चिली वन टेबर स्पूम मुझे स वाइड़ टेस्ट एज़ए देज़ तो टेस्ट कट के एड़ya अवे हैं वेड़ टेबस में न लिए पर शिम्या इसको भी अपने जूलियन कट किया है चीज चैटर चीज और मौजेला चीज हम याँ यूज करेंगे सीजनिंग के लिए हम याँ पर थाइम और ओरिगानों का यूज कर रहे हैं तो चले आए बनाते ही पिस्ट चिकन को सबसे पहले मेरिनेट करेंगे तमाम सोसिस में शामिल करतेंगे जिंजर कालिक पेस्ट भी इसमें शामिल करतेंगे और साथ ही ड्राय स्पाइस भी इसमें जाएंगे अच्छे से मेस्ट करके 15 मिनट के लिए से रख देंगे एक पेन में वट्टे बस पून और गरम करेंगे और इसमें शामिल करतेंगे मेरिनेटिज चिकन अब इसे पाँच मिनट तक कफ़र रखेंगे पकाएंगे ताकि चिकन अच्छे से गल जाए अप्टर 5 मिनट अब अब इसे पून लेंगे चिकन तक हमार रेडी हो गया है उसका पानी बिटाए हो गया है अब हम इसे साइट पर रख देंगे दो अच्छे से राख देंगे यह देखें यह दबल हो गई है हाथ पर ओयल लगा कर अब हम इसे एक से दो मिनट के लिए और इस तरीके से कुंग लेंगे आप हाथ की मदश से भी इसे इस तरीके से पहला सकते हैं या रोलिंग पिल के जरीए रोटी की तरह इसे पहल सकते हैं इसे पिजा के रोल के लिए कि इसवार वी अई चैंनल के जरीज होछए चैनल के लिए uda को सीथ्यां किंगर अब इस पर च dalam आएज हैं अब इसपे चेसरे पिजा सॉस लगाएंगे इस भी सोस की रसिपी हमारा से पहले ही शेयर करzes के हैं साथ ही इस पर जाएगा केचप इसको भी अच्छे से स्प्राइट करेंगे इस पर गार्लिक एट करेंगे श्रीमला मिर्च साथ ही इस पर एट करेंगे टिमाटर अनियन करें रहा है यह तक हैया यह फ्तिल्ण करेंगे आ ऐस आइट करेंगे इस पर इस खर पर गार्या इस पर इस पार्य माँथा है उर्दीर अनियाम इन पर ऊपाने और एकानो और तिक्का इस पर एट कर देंगे अब इस पर चैटा चीज और मौज़रा चीज एट कर देंगे जो मैंने पहले से ही कदू कुछ करके रख ली है आप चितनी चीज जानना चाते हैं इसमें एट कर सकते हैं मुझे जादा चीज पसान देंगे इसलिए मैं जादा चीज एट कर रही हूँ हमने एक पड़े से बातर में सॉल्ट एट करके इसे प्री हीट के लिए 15 मिनट परे रख दिया था यह प्री हीट हो गया है अब इसमें पिज़ा एट करके पिज़े को 25 मिनट के लिए कबर करके पकाएंगे और फ्लेम को लो रखेंगे अप्र 25 मिनट पिज़ा बेको रेडी हो गया है नीचे से भी अच्छे से सिख चुका है और बहुत अच्छा कलर आगया है मैं आपको कटकर करके दिखाती हूँ यह देखें यह बहुत यमी बना है बहुत चीजी बना है बहुत य टेस्टी बना है आप इस रेसीबी को एक बार ज़रूर ट्राय करें माई चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें तो न्यू और टेस्ट के लिए मेल आइकन पर क्लिक करें